Hello everyone, मेरा नाम है Dr.K.S.Chougule और हमारे चैनल Doctor consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे spinal muscular atrophy के बारे में। तो ये बीमारी क्या है, किस वजह से होती है, इसको किस तरह से डायग्नोज किया जाता है, इसके साइंस और सिम्टम्स क्या होते हैं और इसकी ट्रीटमेंट क्या होती है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो spinal muscular atrophy, जिसको कि शॉर्ट में SMA ऐसे भी कहा जाता है, ये एक तरह से हेरिडिटरी डिसीजेस का एक ग्रुप होता है। Spinal muscular atrophy एक ऐसी बीमारी है जो कि हमारे ब्रेनस्टेम और स्पाइनल कॉर्ड में जो न्यूरॉन्स होते हैं, जो कि इसेंशियल स्केलेटल एक्टिविटी को कंट्रोल करते हैं, उन न्यूरॉन्स को धीरे धीरे करके ये बीमारी डिस्ट्रॉय करती है, जिसकी वजह से उस पेशेंट में कुछ न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स और साइंस आने लगते हैं, जिसकी वजह से उस पेशेंट को उसके डेली एक्टिविटीज़ करना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। करंट सिचुएशन में इस बीमारी को पूरी तरह से ठीक करना सिर्फ और सिर्फ एक इंजेक्शन के ऊपर डिपेंड होता है, जिसके बारे में हम ट्रीटमेंट सेक्शन में बात करेंगे, और इस बीमारी को रोका भी नहीं जा सकता। इसके बाद हम बात करेंगे कि spinal muscular atrophy किस वजह से होती है, इसके बारे में। इंसान के शरीर में जो SMN1 gene होती है, उस जीन में कुछ म्यूटेशंस होने की वजह से या फिर कुछ एबनॉर्मल चेंजेस होने की वजह से उस पेशेंट को spinal muscular atrophy ये बीमारी होती है। इसके बाद हम बात करेंगे spinal muscular atrophy के लक्षणों के बारे में। Spinal muscular atrophy की वजह से उस पेशेंट में मसल वीकनेस हो जाती है, मसल्स की जो टोन है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है, पेशेंट अपने बॉडी पार्ट्स को, स्केलेटल मसल्स को ठीक से मूव नहीं कर पाता, मतलब कि जॉइंट्स की मोबिलिटी काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड हो जाती है। इसके साथ साथ उस पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, पेशेंट ठीक से सांस नहीं ले पाता, ठीक से खाना नहीं निगल पाता, ठीक से चल नहीं पाता। पेशेंट के जो मोटर स्किल्स है वो काफ़ी ज़्यादा डिलेड होते हैं, मतलब कि जितने जल्दी उसके रिफ्लेक्सेस आने चाहिए या फिर मोटर स्किल्स जो होने चाहिए वो ठीक से नहीं होते। इसी के साथ साथ उसके स्पॉन्टेनियस टंग मूवमेंट्स भी होने लगते हैं। तो ये कुछ साइंस और सिम्टम्स है जो कि spinal muscular atrophy के पेशेंट में देखे जाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे spinal muscular atrophy के डायग्नोसिस के बारे में। तो spinal muscular atrophy को डायग्नोस करने के लिए सबसे पहले तो उस पेशेंट को ठीक से फिजिकली एग्जामिन करना है, पेशेंट की प्रॉपर मेडिकल हिस्ट्री लेनी है। इसी के साथ साथ हम उस पेशेंट को डायग्नोस करने के लिए कुछ जेनेटिक ब्लड टेस्ट भी कर सकते हैं, इलेक्ट्रोमायोग्राफी भी कर सकते हैं। इसके बाद CPK test करना, क्रिएटिनिन काइनेस टेस्ट करना, एक कुछ महत्वपूर्ण टेस्ट है जिनको इस्तेमाल करके हम उस पेशेंट में spinal muscular atrophy को डायग्नोस कर सकते हैं। और फाइनली हम बात करेंगे spinal muscular atrophy या फिर SMA के ट्रीटमेंट के बारे में। तो जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में बात की थी ज़ोलजेस्मा इंजेक्शन के बारे में, तो इस कंडीशन में इस बीमारी को ट्रीट करने के लिए उस पेशेंट को ज़ोलजेस्मा इंजेक्शन देना पड़ता है, जो कि दुनिया का सबसे महंगा इंजेक्शन है, जिसके बारे में हमने हमारे लास्ट वीडियो में बात की हुई है। तो इस तरह से इस इंजेक्शन के थ्रू उस पेशेंट को जीन रिप्लेसमेंट थेरेपी देना ये एकमात्र उपाय होता है। इस इंजेक्शन को देने के बाद ज़्यादातर पेशेंट में अच्छी तरह से रिकवरी देखी गई है। इसके बाद दूसरा एक ड्रग है जिसको कि न्यूसिनर्सिन इस नाम से जाना जाता है। ये ड्रग भी spinal muscular atrophy को ट्रीट करने के लिए उस पेशेंट को दिया जाता है। इसी के साथ साथ उस पेशेंट को ज़रूरत पड़ने पर ऑक्यूपेशनल थेरेपी देना और सिम्टमेटिक और सपोर्टिव थेरेपी देना ये भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। आज हमने इस वीडियो में बात की spinal muscular atrophy के बारे में। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें ज़रूर पूछ सकते हो।
और thanks for watching this video till then, thank you very much.